अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम कुवैत की कुछ ज़रूरी खबर, ज़रूरी जानकारी जो आ रही है वो आप तक पहुंचाने वाले हैं। आप लोगों से गुजारिश है वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर से देख लें और उस वीडियो को लाइक भी जरूर कर दें। जो लाइक कर देते हैं तो हम दोस्तों का दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। चलिए बढ़ते हैं अपडेट तरफ, पूरी क्या अपडेट आपको बताते हैं। सबसे पहली खबर, कुवैत के अंदर प्रवासियों पर एक नई तरीके की पाबंदी लगाने से लगाने के हवाले से विचार किया जा रहा है। अपडेट के मुताबिक बताया यह गया है कि कुवैत में जो प्रवासी रहते हैं वो अपने नाम से सिर्फ और सिर्फ दो गाड़ी निकाल सकें, इससे ज़्यादा गाड़ी को निकालने की उनको अनुमति ना दी जाए। यानी कुवैत के अंदर जो ट्रैफिक इतना ज़्यादा रश रहता है, इतना ज़्यादा ट्रैफिक रहता है, उसको मद्देनज़र रखते हुए कहा यह जा रहा है कि कुवैत के अंदर जो प्रवासी रहते हैं उनको सिर्फ और सिर्फ दो गाड़ी ही अलाउ किया जाए, दो से ज़्यादा वो गाड़ी ना निकाल सकें, इस पर पाबंदी लगा दी जाए। तो हो सकता है कुवैत गवर्नमेंट इस पर विचार करे और जल्द ही इस हवाले से फैसला भी जारी हो जाए कि कुवैत के अंदर जो प्रवासी हैं वो सिर्फ दो ही गाड़ी निकाल सकते हैं, उससे ज़्यादा गाड़ी वो नहीं निकाल सकते अपने नाम से। इसके अलावा अगली अपडेट यह है कि कुवैत आठ प्रतिबंधित देशों के नागरिक बिना हवाई टिकट के विजिट वीज़ा एप्लीकेशन जमा कर सकते हैं। यानी यहाँ पर बताया गया है कि आठ देशों के नागरिक बिना हवाई टिकट के विजिट वीज़ा के लिए एप्लीकेशन जमा कर सकते हैं और जब एप्लीकेशन अप्रूवल हो जाए तो उसके बाद वो टिकट ले सकते हैं। कौन कौन से देश हैं तो इसमें बताया गया है कि Afghanistan, Iran, Iraq, Lebanon, Pakistan, Syria, Yemen और सूडान शामिल है। इन देशों के नागरिक बिना हवाई टिकट के एप्लीकेशन विजिट वीज़ा के लिए जमा कर सकते हैं। इसके अलावा अगली अपडेट यह है कि कुवैत सिविल सर्विस कम्युनिकेशन की तरफ से अपडेट जारी करके बताया गया है कि रमज़ान के महीने के दौरान चार घंटे पब्लिक सेक्टर में सिर्फ काम किया जाएगा। यानी चार घंटे पब्लिक सेक्टर में सिर्फ काम होगा, जिसमें से बताया गया है कि एक ड्यूटी सुबह साढ़े आठ बजे शुरू होगी जो कि एक बजे समाप्त हो जाएगी। उसके बाद नौ बजे एक ड्यूटी शुरू होगी और डेढ़ बजे समाप्त हो जाएगी। उसके बाद साढ़े नौ बजे ड्यूटी शुरू होगी और दो बजे समाप्त हो जाएगी और उसके बाद दस बजे ड्यूटी शुरू होगी और ढाई बजे ड्यूटी समाप्त हो जाएगी। उसके बाद साढ़े दस बजे ड्यूटी समाप्त शुरू होगी और तीन बजे ड्यूटी समाप्त हो जाएगी। तो यहाँ पर पब्लिक सेक्टर में चार घंटे छुट चार घंटे ड्यूटी का ऐलान कर दिया गया है रमज़ान के महीने के दौरान। जबकि आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जो लोग प्राइवेट सेक्टर में काम करते हैं उनकी तकरीबन छः घंटे ड्यूटी रहती है। अभी फ़िलहाल ऐलान नहीं किया गया है, ऐलान किया जाएगा तो आपको भी इसकी जानकारी दे दी जाएगी। दोस्तों ये थी आज की कुवैत की तीन चार इंपॉर्टेंट खबर, इंपॉर्टेंट जानकारी जो आप तक पहुंचा दी गई। उम्मीद करता हूं ये वीडियो, ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो। अच्छी लगी है तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक करके जरूर जाएं और जो तो चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश रहेगी प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो देखने के दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। जब तक कि अपना ख्याल रखें। खुदा हाफिज़।